सब्सक्राइब कीजिए Savvy Share Academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, जो मैं आज कहने जा रहा हूं, मेरे एक एक शब्दों पर आपका विशेष ध्यान हो। आ, वास्तव में दोस्तों, जो आज मार्केट गिरा है या नेगेटिव हुआ है, वो पॉइंट पर आपको आज कुछ बातें खास रूप से कहने जा रहा हूं और कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बोलने जा रहा हूं जिस पर आपका विशेष ध्यान हो। देखिए, 900 पॉइंट गिरा, 950 पॉइंट तक ले गए और भी ज़्यादा बढ़ाने का विषय रखा गया। निफ्टी डाउन है, Sensex डाउन है, ये तो आप देख ही रहे हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं है। फैक्ट्स एंड फिगर तो आप जानते ही हैं। खास रूप से दोस्तों मैं ये कहना चाहता हूं कि मार्केट का बात विषय अगर आपको और अच्छे से समझना है, मैं आपको कहीं ना कहीं एजुकेट करने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों। कहने का अर्थ है कि अगर आप डाउ थ्योरी को ध्यान से पढ़ते हैं तो उसमें प्राइमरी सेक्शन में एक तीन फेजेस होता है और तीसरा फेज होता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज, जिसका नाम है पैनिक फेज भी, जिसको हम घबराहट का नाम या डर का नाम दे सकते हैं। तो दोस्तों, डाउ थ्योरी के हिसाब से मैं आपको कुछ बातें बताने जा रहा हूं, जो आप पढ़ लेंगे तो वो तो नॉलेज की बात है, लेकिन यहां मैं इसलिए जोड़ रहा हूं क्योंकि मार्केट का जो प्रेजेंट सिनेरियो है वो इस डाउ थ्योरी के डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरी से मैच हो रहा है। यानी पैनिक फेज जिसको कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी इसी का दूसरा नाम है। इसमें यह होता है दोस्तों कि चारों तरफ से नेगेटिव बातें मार्केट में होने लगती है, चारों तरफ से नेगेटिव न्यूज आने शुरू हो जाते हैं, सब जगह से कहीं ना कहीं नेगेटिव बातें, नेगेटिव विषय और हर तरफ से नेगेटिव चीजें आने शुरू हो जाते हैं। तो उससे यह होता है कि पैनिक सेलिंग शुरू हो जाता है मार्केट में, और जब पैनिक सेलिंग शुरू हो जाता है तो चारों तरफ से घबराहट का विषय तेज हो जाता है। लोग जो भी शेयर, जो भी जिनके पास है, उस घबराहट में सब बेचना शुरू कर देते हैं और वहां पर गलत कदम उठ जाता है कई मतलब इन्वेस्टर्स के द्वारा। तो यहां मैं आज आपको ये कहना चाहता हूं दोस्तों कि मुझे भी यही प्रतीत हो रहा है दोस्तों कि अब वो नेगेटिव न्यूज वाली बात, जो पैनिक सेलिंग की बात है, तो डाउ थ्योरी के तीसरे स्टेज पे जो ये कहा गया है, डिस्ट्रीब्यूशन फेज जब आता है, पैनिक फेज, जिसको दूसरा नाम है पैनिक फेज, इंग्लिश में उसको पैनिक फेज कहते हैं, हिंदी में उसे हम कहेंगे कि डर का एक माहौल वाली बात होना। तो ऐसे में क्या होता है दोस्तों कि चारों तरफ से आप जो भी देखेंगे, जहां भी देखेंगे, सब negative news, news channel negative news कर रहे हैं। आप बाकी यूट्यूब भी आप देखेंगे तो वहां भी नेगेटिव न्यूज, चारों तरफ से सब नेगेटिव बातें ही करना शुरू कर देंगे। तो इस, इस घबराहट में अपने पास जो पोर्टफोलियो के शेयर्स हैं दोस्तों, वो, वो भी कई लोग बेच देते हैं गलती से। तो मैं आपको खास रूप से ये कहना चाहूंगा दोस्तों कि ये आप मानकर चलिए कि मंडे भी मार्केट में काफी गिरावट आ सकता है।
हाँ दोस्तों, ये भी आपको मानकर चलना होगा, आपको मेंटली प्रिपेयर्ड होना होगा दोस्तों कि मंडे मार्केट अगर हैवीली गिरता भी है तो भी मैं अपने पोर्टफोलियो को नहीं बेचूँगा, उसमें से जो शेयर्स हैं पोर्टफोलियो में जो शेयर्स है वो नहीं बेचूँगा। मेरा कहने का पॉइंट ये है। और जो अच्छे स्टॉक आप लेना चाहते हैं, अगर वो नीचे के भाव में और एट्रैक्टिव भाव में मिल रहे हैं तो उसे थोड़ी मात्रा में लेकर आपको जमा करना चाहिए, आपको खरीद कर जमा करना चाहिए अपने आपके डीमेट अकाउंट में, आपके पोर्टफोलियो में। यही मेरा आपसे आज कहना है दोस्तों। ये सब चीज़ें जो है टेम्पररी है, ऐसा नहीं है। हाँ ये है, अभी आप देख ही रहे हैं कि क्रिसमस हॉलीडे आ रहा है, एफ आईज लोग अपने अपने शेयर्स, अपने जो होल्डिंग है बेच कर निकल जाते हैं और बाद में बेचारे रिटेल इन्वेस्टर परेशान होते हैं कि अब ये क्या हो, क्या होगा, कल क्या होगा, फिर आगे क्या होगा। तो यहाँ पर आपके धैर्य और साहस की परीक्षा दोस्तों शुरू हो गई है। अब आपको अपने धैर्य और साहस के अब साथ चलना होगा। धैर्य इस बात का कि भाई ये थोड़े समय तक है, चलो हम उसको झेल लेंगे, देख लेंगे। ये तूफानी हवा जो आंधी तूफान आया है आने दीजिए, मैं चट्टान की तरह मजबूत खड़ा रहूँगा। और कुछ देखेंगे, अच्छे स्टॉक हैं, क्वालिटी स्टॉक है, नीचे के भाव में दिख रहे हैं, मैं उसे जोड़ूँगा। ये प्रण करके आपको चलना चाहिए मेरे हिसाब से दोस्तों। यही आपको इस समय करना चाहिए, क्योंकि पैनिक फेज में यही सब होता है। अच्छे अच्छे क्वालिटी स्टॉक भी जिनके पास होता है वो भी बेच देते हैं गलती से। तो मैं ये वाक्य खास रूप से यही इसलिए कह रहा हूं दोस्तों, क्योंकि डाउ थ्योरी में ये सारी बातें आज से सौ साल पहले ये सब बताया गया है, कहा गया है। और यही बात दोस्तों मैं आज के इस ऑडियो के माध्यम से आपको बताना चाह रहा हूं। आप इसे कहीं भी पढ़ सकते हैं, इसके बारे में जो मैं कह रहा हूं कोई नई बात नहीं है, ये सौ साल पुरानी बातें हैं। तो इसलिए कि अगर आपको अच्छा नॉलेज है, अगर आप इस चीज को भली भांति जानते हैं, समझते हैं, तो घबराहट के विषय का विषय बनता ही नहीं। उल्टा ये विषय बनता है कि भाई चलो और शेयर्स हमें खरीदना है और अट्रैक्टिव भाव में मिल रहा है तो मैं और ऐड करूँगा और शेयर्स खरीदूँगा। ऐसा सोचना चाहिए और यही आपको कदम भी उठाना चाहिए। बस यही कहना था दोस्तों आपके नॉलेज के लिए आज के दिन। और मैं तो यही देख रहा हूं दोस्तों, मंडे मार्केट में गिरावट आ सकता है, कोई कल परसों में यानी शनिवार रविवार के दिन कोई ऐसा न्यूज़ आएगा जिसमें गिरावट का विषय बन सकता है। और यदि गिरावट का विषय बनता है तो आप अपने आप को मजबूत रखिए दोस्तों, बस यही मैं आपसे कहूंगा चलते चलते। और आप अपने आप को मजबूत रखिए। हम साइकोलॉजिकली कितने मजबूत हैं ये मार्केट में देखा इस समय जाता है दोस्तों। मनोवैज्ञानिक दबाव चारों तरफ से हमें जो पड़ता है, हम कितनी मजबूती से अपने आप को संभाल पाते हैं, रख पाते हैं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बस यही इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मैं कहना भी चाहता था दोस्तों। और डाउ थ्योरी को अगर ये आप पूरा पढ़ते हैं, कहीं भी आपको गूगल में भी इसका डिटेल मिल जाएगा, आप पढ़िए उसको, समझिए। और इसको, इस बात को अगर आप समझ जाते हैं तो आप एकदम निर्भय रूप से अपना एक सही कदम उठा सकते हैं इन्वेस्टमेंट की दुनिया में।
बस चलते चलते यही कहूँगा बस दोस्तों, और बाकी जो मैं कल परसों में कुछ वीडियो भी बनाने वाला हूँ आपके नॉलेज के लिए भी और कुछ खास बातों के लिए भी जो मैंने पहले भी कमिट किया हुआ है, वो सब बातें आपको कल की तारीख में आपके सामने प्रस्तुत हो जाऊंगा मैं भी, और कुछ खास बातें आपको कहूँगा भी। बस इतना ही कहना था दोस्तों। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।